लॉक्डाउन फोर में सरकार ने रियायत देते हुए कपड़ा बेवशाय और रेडी मेड को कुछ जरूरी एहतियात के साथ खोलने का निर्देश दिया और इस वक्त हम जहां पर है यह मुझजफरपुर का सूता पट्टी कपड़ा मंडी है जो बिहार ही नहीं देश का एक बड़ा कप्रा मंडी है आप देख सकते हैं यहां पर लगभग एक हजार तक थोक वस्त की दुकाने हैं और रेडी मेड होलसेल की दुकाने हैं सरकार ने जरूरी एहतियात की दिये हैं इन लोगों को उसमें निर्देश में यह शामिल है कि दुकान के बाहर सफेद पेंट स से गोल घेरा बनाना निवार्ज है ताकि जो ग्रहा काएं वह पंक्ती बढ़ और सोसल डिस्टेंसिंग के शांस कतार बढ़ रहें और सोसल डिस्टेंसिंग का पूरी तरह से पालन हो हम यहां के स्थानिये दुकांदार से बात करते हैं जो रेडी मेड के होलसेलर हैं क्या स्तिती है सरकार ने जो इतने दिनों बाद आज लगभग साथ दिनों के बाद आज कपरा मंडी में रौनक लौटी है आप होलसेल विक्रेता हैं कार के सबसे पहले तो यह जो खुसकबरी यह खुसाली जो हम लोगों को मिली है इसके लिए आपको बहुत धन्यवाद आपको बेवसाय तो मान के चलिए लगन खतम हो गया इद समाप्ती पे है लेकिन एक दुकान का माल खराब होने से बच गया और जो जंग लग गई थी सरीर में वो एक मानसिक एक जो मतलब परतारना मसूस करते थे घर में बैठके उस परतारना से मुक्ती मिलेगी कि कम से कम अपर कितनी होलसेल की दुकाने होंगी यहां पर एक हज़ार कप्रा और एडिमेट के मिला के होलसेल की दुकाने हैं और सरकार का जो गाइड लाइन है हम लोग उसका पूंट पालन करते वे कि लोगडान 4 में सरकार ने जो रियायत दी है कपरा मंडियों को और कपरा बेवशाय को इससे इनके यहां रहत दिख रही आप देख सकते हैं हमारे शामने सरकार ने अफपस्ट निर्देश दिया था या पहला निर्देश था कि सभी दुकानों के बाहर सफेद पेंट से जो गेरा बनाना है सोशल दिस्टंसिंग का पालन होशकते हैं घ्राइब किस तरह से कहां से आए हैं और क्या ले रहे इतने दिनों से दुकाने बंढ थी हम लोगे डीटेल की दुकान है ढ़ोली बजार में तो चुकि यहीं से माल परचस करके ले जाते हैं काफी दिनों से बंद थी तो हम लोग काफी दिक्कतों का सामना करना पर रहा था अब दुकान खुल गई है तो कुछ रोजी रुजगार में कुछ हम लोग के जीवी का चले इसके लिए हम लोग पर्चेजिंग कर रहे हैं ताके रीटेल दुकान में बेश सके ग्रीव मंत्राले के दिया गया जिसमें सबसे पहले दुकान के बाहर सेनिटाइजर रखना निवार्ज है ग्रहकों के लिए और दुकांदारों के लिए इसके बाद जो है मास्क सभी के लिए पहनना निवार्ज है आप देख सकते हैं आप भी जो दिखाई दे रहा है तूता पट्टी बिहार क ही नहीं देश का एक बड़ा कप्रा मंडी है जहां से बिहार ही नहीं नेपाल तक कप्रे की सप्लाई की जाती है आज लगभग साथ दिनों के बाल यहां पर रौनक दिखाई दे रही हैं यहां के स्थानिये दुकांदार से बात करते हैं आज लॉक्डाउन में पहली दिन दुकान खुली है किस तरह से इसे बहुत अच्छा लग रहा है और आप लोगने हम लोग के समस्याओं को उठाए भी था वस्तर व इसे उत्तर बिहार और नेपाल जाता है नेपाल जाता है थोक वस्त विक्रेता है जो बिहार ही नहीं नेपाल कपरे की सप्लाई करते हैं और काफी खुश दीख रहे हैं चुकि लॉक्डाउन में सरकार ने जरूरी हैतियात के तहट इस कप्रामंडी को खोलने का देख रही है चलते हैं मागे दूसरे दुकानों पर देखते हैं क्या इस्तिति है जरूरी निर्देशों में एक निर्दे से अभी है कि जो भी ग्राहक या दुकांदार दुकान के अंदर रहेंगे उस सभी मास्क में रहेंगे तो यह होलसल कपरी की दुकान है आप देख स कुए हैं ताकि अपने दुकानों में नए कपड़ें ले जा सके हम बात करते हैं स्थानिय दुकांदार से आज साट दिनों के बाद दुकाने खुली है सरकार ने रहत दी है क्या hormone मंत्रा ले के आदेसका, अनुसार जो बिहार सरकार ने आलोक में लेके कपड़े की दुकानों को सब्ते में तीन दिन खोलने का एक निश्चिस समय के लिए जो निड़ने लिया वह हम सभी वैपारियों के हित में बहुत अच्छा निड़ना है और सरकार ने उसके लिए जो गैडलाइन दी है वह हम भी यह सेनेटाइज करते हुए दुकान के अंदर परवेस करें और सभी वैपारियों के हित में बहुत अच्छा निड़ना है मैं बिहार सरकार को धनवाद देना चाहता हूं आज तक मीडिया वाले को धनवाद देना चाहता हूं कि उनके माध्यन से हमारी जो मांग थी उन देरे मंडी में धीरे धीरे रावनक लोट रही है और ग्री मंत्राले के निर्देशान उसार अस्थानिये जिला परसासन ने नोटिस जारी करते हुए सब्सक्राइब करते हुए अज पहला दिन 60 दिनों के बाद अपनी अपनी दुकाने खोल दिये हैं और धीरे धीरे मुझफर पूर बिहार तक